जय श्री महाकाल। आदेश। तो धन, व्यवसाय, विदेश यात्रा, मुकदमा और ज़मीन से जुड़े कार्य जो बन नहीं रहे हैं, ऐसे कार्यों को पूर्ण करने की यानी कार्य सिद्धि करने हेतु एक विशेष और तत्काल प्रभावी विधान जो एकदम सटीक है। और ये उपाय और ये साधना या विधान या प्रक्रिया कुछ भी कहें आप इसे इसे कोई भी व्यक्ति कर सकता है। साधारण गृहस्थ व्यक्ति भी इसे कर सकता है, महिलाएँ भी इसे कर सकती हैं, किशोर भी इसे कर सकते हैं और लड़कियाँ भी इसे कर सकती हैं, कोई भी दुष्प्रभाव नहीं है और बड़ी सहज पद्धति द्वारा और बड़ी सहज प्रक्रियाओं द्वारा वो सभी इस प्रक्रिया को कर सकते हैं और अपने अभीष्ट को सिद्ध कर सकते हैं। तो एक ऐसी क्रिया और विधान जो आपको तत्काल लाभान्वित करते हैं। तो आप अगर इस साधना को पूर्ण विधान, भक्ति और समर्पण भाव से करेंगे तो 11 दिन में ही रिज़ल्ट मिलना शुरू हो जाते हैं। लेकिन जैसा कार्य होगा, वैसा समय देना होगा। एक बात और है, चर्चा थोड़ी निरर्थक लग सकती है, लेकिन जब बात सिद्ध ना हो जाए, तब तक, यानी थोड़ा विस्तार से हो तो पूर्ण रूप से समझ आ जाती है। जैसे कई साधनाएँ हैं जो सानिध्य में कराई जाती हैं, उनमें मेहनत कम होती है, समय भी कम लगता है और लाभ भी तत्काल होते हैं। लेकिन उनको हर व्यक्ति नहीं कर पाता। क्यों? क्योंकि उसमें दक्षिणा राशि रखी गई है और वो दक्षिणा राशि साधक द्वारा दी जाती है, लेकिन जिनके पास धन अभाव है, वो कैसे करें? और वो साधक अपने लक्ष्य को कैसे प्राप्त करें? तो ऐसे साधकों के लिए समय समय पर साधनाएँ और प्रयोग विधि वीडियो के माध्यम से दिए जाते हैं। और वो साधनाएँ और प्रयोग सटीक भी होते हैं, त्वरित प्रभावकारी भी होते हैं। लेकिन कुछ वीडियो जो अन्य जगह आपने देखे होंगे जिनमें आकर्षण तो है, लेकिन परिणाम शून्य है। जैसे आपने सुना होगा, एक दिन में करें आज्ञा चक्र जागृत। दूसरा, नाभि पर हाथ रखकर इस मंत्र को सात बार बोले होंगे बाबा महादेव के प्रत्यक्ष दर्शन। इस बीज मंत्र की एक माला जाप से माँ काली दौड़ी हुई आएँगी। एक घंटे में कैसे करें ओम नमः शिवाय मंत्र का एक करोड़ जाप। हद हो गई। ये सब निराधार बातें हैं। बाबा महादेव माँ काली की कृपा और दर्शन इतने सहज और इतने सस्ते नहीं हैं। और आज्ञा चक्र जागरण इतना सहज नहीं है। ये ऐसी क्रियाएँ हैं जैसे कोई बहेलिया दाने बिछाकर फंदा लगाता है। और एक चीज़ और है, सहज रूप से या फ्री में या बिना परिश्रम किए कभी कुछ नहीं प्राप्त होता है, कभी कुछ नहीं मिलता है। तो फिर अब आते हैं मूल विषय पर जो कि बात चल रही है कि गृहस्थ स्त्रियाँ और किशोर और गृहस्थ पुरुष इन प्रयोगों को बिना किसी दुष्प्रभाव के बिना लाभ ले सकते हैं।
इस साधना और प्रयोगों को दोनों पद्धतियों से किया जा सकता है, सौम्य और तीक्ष्ण। तो पहला प्रयोग है दुख और दरिद्रता के नाश हेतु क्या साधना और क्रिया की जाए, तो इसके लिए साधक साधना प्रारंभ हेतु सिद्ध योग का चुनाव करे। अगर सौम्य रूप से साधना करना चाहता है तो वो शुक्ल पक्ष को चुने और तीक्ष्ण रूप से साधना करना चाहता है तो कृष्ण पक्ष को चुने। उसमें जिस समय सिद्धि योग हो, वो जिस भी पक्ष को चुनता है उस पक्ष में उसे सिद्धि योग देखना होगा और सिद्धि योग में साधना प्रारंभ करे। दिन या रात्रि का कोई बंधन नहीं है, वस्त्रों का कोई बंधन नहीं है, विशेष दिन या तिथि का कोई बंधन नहीं है, बस सिद्धि योग चुन ले वो। और प्रति माह तीन चार बार सिद्धि योग पड़ता है, उस समय साधना आरंभ करे। पहले एक लकड़ी का पटरा बिछाए, उस पर लाल वस्त्र बिछाए, उस पर माँ दुर्गा की अष्टभुजी मूर्ति विराजित करे, मूर्ति के बाएं तरफ घी का दीपक जागृत करे और लाल पुष्प अर्पित करे, पूजन करे विधिवत और प्रसाद अर्पित करे और साधक उत्तराभिमुख हो और मूर्ति का मुख दक्षिण की तरफ हो। आसन कोसा और कंबल दोनों दोनों का होगा, दोनों ही उसमें प्रयोग करने हैं साधना में। कुसा पहले कुसा का आसन नीचे डाले, उसके ऊपर कंबल डाले। पहले एक माला गणपति ओम गम गणपतये नमः, फिर एक माला गुरु मंत्र या षडाक्षर मंत्र यानी ओम नमः शिवाय, फिर एक माला बटुक भैरव मंत्र। जो धनदा देवी हैं, ये यक्षिणी की बात नहीं हो रही है, धनदा यक्षिणी नहीं, जैसे कि एक यक्षिणी है लक्ष्मी यक्षिणी, तो वो यक्षिणी अलग है, लेकिन माता लक्ष्मी अलग है। ऐसे ही जो माँ भगवती का एक स्वरूप है धनदा, धनदा देवी, और एक है धनदा यक्षिणी, तो उनकी नहीं है ये आराधना, ये है माता भगवती की ही आराधना है। तो उनका एक श्लोक है, उसको कुंजिका मंत्र से संपुटित करना है। वो श्लोक इस प्रकार है, ये है धनदा देवी वांछितार्थ फल प्रदान, ये है उनकी स्तुति। तो इस स्तुति को कुंजिका मंत्र से संपुटित करना है। तो इस स्तुति को पहले एक माला जाप करना है, फिर ग्यारह माला कुंजिका मंत्र का जाप करना है और फिर एक माला से संपुटित कर देना है कुंजिका मंत्र को। तो इस तरीके से ये साधना रहेगी और ये साधना आपको 21 दिन करनी है। तो प्रतिदिन का जाप यही रहेगा कि एक माला इस स्तुति को, मतलब इसमें चार पंक्तियों का एक दो श्लोक हैं, तो इन दो श्लोकों को एक माला जाप करना है पहले, फिर ग्यारह माला कुंजिका मंत्र का जाप करना है, फिर एक माला, फिर इसी श्लोक का जाप करना है। और ये प्रक्रिया आपको 21 दिन करनी है। और हाथ में जल लेकर ये 21 दिन का संकल्प लें और इस प्रक्रिया को करें। निश्चित रूप से धनागमन के रास्ते खुलेंगे और धन लाभ होगा और और दरिद्रता का नाश होगा। दूसरा प्रयोग है कार्य सिद्धि के लिए। तो कार्य सिद्धि के लिए कैसा भी कार्य हो, धन व्यवसाय, विदेश यात्रा, मुकदमा, जमीन आदि से संबंधित कोई भी समस्या आ रही हो तो इसके लिए पूजन प्रक्रिया वही रहेगी जो पहली बताई गई है कि घी का दीपक जागृत करना है और माता अष्टभुजी, माता दुर्गा के अष्टभुजी स्वरूप को विराजित करना है, लाल कपड़ा बिछाना है पटरे पर उनको विराजित करके घी का दीपक जागृत कर लेना है और पुष्प प्रसाद आदि अर्पित करके उनका विधिवत पूजन करके और गणपति गुरु मंत्र तीनों मालाओं को करने के बाद, एक एक माला करने के बाद फिर आपको एक माला सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्यति न संशयः। फिर दूसरी माला ओम ऐंग ह्रीम क्लीम चामुंडा विच्चे ओम ग्लोम हुम क्लीम जूम सा ज्वाल ज्वाल ज्वल ज्वल पर ज्वल पर ज्वल ऐंग ह्रीम क्लीम चामुंडा विच्चे ज्वल हम समलम छम फट स्वाहा। इस मंत्र का करने के बाद फिर एक, फिर दो माला सर्वबाधा विनिर्मुक्तों की, फिर एक माला कुंजिका मंत्र की, फिर दो माला सर्वबाधा विनिर्मुक्तों की, फिर एक माला कुंजिका मंत्र की। इस प्रकार से ग्यारह माला कुंजिका मंत्र की और बाईस माला आपको सर्वबाधा विनिर्मुक्तों की करनी होंगी, क्योंकि मध्य में हर बार कुंजिका मंत्र करने के मध्य में दो माला सर्वबाधा की रहेंगी, लेकिन सबसे पहले एक माला रहेगी और सबसे अंत में एक माला रहेगी सर्वबाधा की। तो मध्य में आपको दो दो मालाएं करनी है, क्योंकि हर माला को जो कुंजिका मंत्र की जो माला आप जाप करेंगे उस माला को संपुटित करना है। सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान सुतान्विता, इस मंत्र, इस श्लोक कहें या इसको मंत्र कहें, क्योंकि ये सिद्ध मंत्र हैं। और ये प्रक्रिया आपको इकतीस दिन करनी है। कितना भी जटिल कार्य हो वो आपका कार्य निश्चित रूप से सिद्ध होगा और बनेगा, हर हाल में बनेगा। और अगर विवाह ना हो रहा हो तो जिस प्रकार आपने सर्वबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्विता मनुष्यो मत प्रसादेन भविष्य न संशया, इस मंत्र से आपने कुंजिका मंत्र को संपुटित किया, इसी तरीके से आपको विवाह हेतु कुंजिका मंत्र को आपको इस श्लोक से संपुटित करना, करना है। पत्नी मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इस श्लोक से आपको कुंजिका मंत्र को संपुटित करना है। वो किस प्रकार करना है कि सबसे पहले पूजन विधि वही रहेगी। सबसे पहले आपको गणपति, गुरु और भैरव, इन तीन तीन जो मंत्र हैं इनकी एक एक माला जाप कर लेना है। इसके बाद आपको एक माला करना है पत्नी मनोरमाम देहि मनोवृत्तानुसारिणीम तारिणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम, इसकी एक माला जाप करना है। फिर एक माला करनी है आपको कुंजिका मंत्र की। ओम ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे, ओम ग्लोम हुम क्लीं जूम सा ज्वालय ज्वालय ज्वल ज्वल प्रज्वल प्रज्वल, ऐंग ह्रीं क्लीं चामुंडा विच्चे, ज्वल हम समलम छम फट स्वाहा। फिर आपको इस मंत्र की दो मालाएँ करनी है। पत्नी मनोरमाम देही मनोवृत्तानुसारणीम तारणीम दुर्ग संसार सागरस्य कुलोद्भवाम। इसकी आपको दो माला करनी है, फिर कुंजिका मंत्र करना है, फिर दो माला करनी है, फिर कुंजिका मंत्र की एक माला करनी है, फिर इनकी दो माला करनी है। इस प्रकार कुंजिका मंत्र की ग्यारह माला करनी है और आप कुंजिका मंत्र की ग्यारह करेंगे तो इसकी जो पत्नी मनोरमाम देही जो श्लोक या मंत्र है, इसकी आपकी स्वभावतः बाईस मालाएँ जाप होंगी। तो इस तरीके से जो है तैतीस माला जाप आपका प्रतिदिन रहेगा। इसको आप आधा आधा भी कर सकते हैं सुबह शाम में। और हवन के लिए यही प्रक्रिया रहेगी कि जितना आप एक दिन में जाप करते हैं उतना ही आपको हवन करना है। हवन के दिन जितना एक दिन में जाप होता है, मतलब ग्यारह माला कुंजिका, इक्कीस बाईस माला ये संपुटित श्लोक या संपुटित मंत्र की, तो ये आपकी इकतीस माला, बत्तीस माला या तैतीस माला हो जाती हैं। तो इतना ही हवन होगा बाईसवें दिन। तो इस तरीके से आपको करना है। और वासना मुक्ति के लिए भी इसी तरीके से है कि गणपति गुरु भैरव मंत्र एक एक माला करने के बाद आपको इस श्लोक से कुंजिका मंत्र को संपुटित करना है। कौन से श्लोक से? विद्या समस्तास्तव देवी भेदाः स्त्रियः समस्ताः सकला जगत्सु। इस श्लोक से आपको कुंजिका मंत्र को संपुटित करना है। इससे क्या है कि जिनको वासना, जो साधना नहीं कर पा रहे हैं और वासना के विचार तमाम आते रहते हैं और वो अपना ब्रह्मचर्य नहीं रख पा रहे हैं, तो इसके लिए वो एक अनुष्ठान ग्यारह दिन का ये कर सकते हैं। इससे उनकी जो है, जो ऊर्जा है, वो ऊर्ध्वगामी होना शुरू हो जाएगी। लेकिन इसके साथ क्या है कि ग्यारह माला करनी है ये कुंजिका मंत्र की पाँच माला और जो है इस श्लोक की ग्यारह माला रहेंगी। तो कुंजिका मंत्र को संपुटित करना है और इसके बाद एक सौ आठ माला प्रतिदिन षडाक्षर मंत्र का जाप करना है। तो इस तरीके से उनकी ऊर्जा ऊर्ध्वगामी हो जाएगी और वासना के विचार नहीं आएँगे और वो किसी भी अन्य साधना को पूर्ण कर सकते हैं। लेकिन जितनी भी ये प्रक्रियाएँ या साधनाएँ बताई गई हैं, इन सभी में जितने जितने समय के लिए ये साधना चलेगी उतने उतने समय तक अपने ब्रह्मचर्य का पालन करें और ब्रह्मचर्य न टूटने पाए, क्योंकि अगर स्वप्न दोष की वजह से या किसी भी कारणवश ये होता है तो वो साधना खंडित हो जाएगी, खंडित मानी जाएगी, उसको दोबारा से करना होगा। तो बस इन साधनाओं को करने से विशेष लाभ होता है, तत्काल प्रभावी हैं और इन प्रक्रियाओं पर किसी भी प्रकार की शंका नहीं की जा सकती है, क्योंकि इनके परिणाम देखे गए हैं और कई लोगों ने, कई साधकों ने इन साधनाओं को पूर्ण किया है और साधनाओं को पूर्ण करने के बाद उनको जो प्रतिफल या जो लाभ प्राप्त हुए हैं वो बहुत बृहद है। जो वो चाहते थे जो कार्य वो सिद्ध करना चाहते थे तो वो कार्य हुए हैं। बस अंतर ये होता है कि इसमें मेहनत थोड़ी ज़्यादा है, लेकिन जो चीज़ें असंभव हैं या असंभव तक मुश्किल हैं जो कार्य, वो सभी कार्य हो जाते हैं माँ भगवती की कृपा से। तो इन प्रक्रियाओं को आप करिए और लाभान्वित होइए। तो बस आज की चर्चा को यहीं विराम देते हैं। और अगर आपको ये जानकारी और चर्चा या साधना या प्रक्रियाएं या प्रयोग अगर आपको अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक करिए और इनको करिए। अगर आप किसी पारलौकिक विषय में कुछ जानना चाहते हैं तो आप कॉलिंग फोर ऐप के माध्यम से कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। और अगर आप किसी साधारण विषय पर चर्चा करना चाहते हैं तो ये जो नंबर स्क्रीन पर है, इस पर आप कॉल और व्हाट्सएप करके जानकारी ले सकते हैं। आदेश, जय श्री महाकाल।